हेलो एवरीवन, तो हम Compton shift निकाल रहे थे, ठीक है। आ, आ, क्या आई थी इक्वेशन फाइव और सिक्स कुछ हम आ, घटा रहे थे उसमें से। तो इक्वेशन फाइव क्या थी हमारी, एक बार हम नोट डाउन कर लेते हैं। M square C four equal to H square nu minus nu prime का square plus M naught square C four plus two H nu minus nu prime M naught C square. ये थी हमारी इक्वेशन फाइव। ये कब मिली थी? इक्वेशन फर्स्ट का हमने दोनों तरफ वर्क किया था, ठीक है। और इक्वेशन सिक्स हमारी क्या आई थी, इक्वेशन टू और थ्री को हमने वर्क करके ऐड किया था, ठीक है। तो क्या आई थी हमारे पास, M square V square C square equal to H square nu square plus H square nu prime का square minus two H square nu nu prime cos phi. ये इक्वेशन हमारी सिक्स थी। तो equation five minus equation six तो करते हैं हम, क्या आया हमारे पास, अगर इसको घटा रहे हैं तो M square C four minus M square V square C square equal to H square nu minus nu prime का स्क्वायर। इसको ओपन नहीं किया था क्या? हाँ नहीं किया था, इतना ही था, ठीक है। Plus M naught square C four plus two H nu minus nu prime M naught C square minus H square nu square minus H square nu prime का स्क्वायर, ये प्लस हो जाएगा, plus two H square nu nu prime cos phi, ठीक है। अब यहाँ से इसकी स्क्वायर को खोलते हैं, यहाँ से क्या M square C square common ले सकते हैं, तो बचा क्या, यहाँ से सी स्क्वायर बचा माइनस वी स्क्वायर, ठीक है। सी फोर था, सी स्क्वायर कॉमन लिया तो सी स्क्वायर बचा माइनस वी स्क्वायर। अगर इसको ओपन करें तो H square nu square minus plus H square nu prime का square minus two H square. मैंने इसको खोलने के साथ साथ इसको अंदर भी मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, इतना तो अंडरस्टूड हो। Two H square nu nu prime, okay, M naught square C four plus two H nu minus nu prime M naught C square minus H square nu square minus H square nu prime square plus two H square nu nu prime cos phi. ध्यान रखना ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है।
अब यहाँ से सी स्क्वायर अगर और कॉमन लें तो क्या आएगा? M naught square C four बाहर, यहाँ से क्या आ जाएगा? One minus V square by C square, ठीक है। और यहाँ क्या टर्म बची, इससे कॉमन ले two H square nu nu prime common लें तो यहाँ से तो वन बचेगा और यहाँ से कोस फाई बचेगा, तो equal to two H square nu nu prime हमने कॉमन ले लिया इन दोनों टर्म में, ठीक है। तो बचा क्या, cos phi positive, cos phi यहाँ से माइनस वन, ओके। और शेष टर्म हम ऐसे कैसे लिखते हैं, M naught square C four plus two H nu M naught C square nu minus nu prime, ठीक है। अब हमें पता है एम और एम नोट में क्या रिलेशन होता है, M naught upon under root one minus V square by C square, ये रिलेशन होता है मास के लिए जो हमें याद रखना चाहिए। तो ये मास के लिए रिलेशन होता है, ये हम इक्वेशन इसमें रखें तो क्या आ जाएगा, यहाँ से अगर हम रखें एम स्क्वायर इंटू क्या है, एम इंटू एम इंटू ये हो रहा है, एम नोट अगर यहाँ से करें तो M into under root one minus V square by C square, अगर इसका स्क्वायर करें तो ये भी स्क्वायर, और अगर इसका स्क्वायर तो ये रूट हट जाएगा, तो M square one minus V square by C square, इसकी वैल्यू क्या आ गई, एम नोट स्क्वायर, ठीक है। तो एम स्क्वायर और इसकी वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं, एम नोट स्क्वायर, तो इससे करें तो M naught square C four, ठीक है। और यहाँ से करें तो two H square nu nu prime cos phi minus one plus M naught square C four plus two H M naught C square nu minus nu prime. अब एक चीज ध्यान रखना, ये कैंसिल आउट हो गया क्योंकि सेम सेम टर्म है, अगर ये इधर जाएगा माइनस में आएगा, ये कैंसिल आउट हो गया। बची क्या टर्म हमारे पास, इसको अगर हम इधर ले जाएं तो माइनस साइन के साथ आ जाएगा two H square nu nu prime cos phi minus one. इधर क्या बचा हमारे पास, ये वाली term only two H M naught C square nu minus nu prime, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब हम इसको अंदर अगर माइनस मल्टीप्लाई करें तो ये वन माइनस कोस फाई लिख सकते हैं, इसको वन माइनस कोस फाई तो ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये जो रिलेशन होता है एम और एम नोट, एम नोट हमारे यहाँ रेस्ट मास है, ये रिलेशन होता है, ये हमें याद रखना है, ठीक है। या फिर इसको हम generally M, M naught equal to क्या लिख सकते हैं, M into under root one minus V square by C square, ठीक है। ये टर्म कैसे आई, दोनों तरफ स्क्वायर करो तो M naught square equal to M square, अगर इसका स्क्वायर करेंगे तो ये क्या बचेगा, one minus V square by C square. हमारे पास यही तो है इसमें M square into one minus V square by C square. C four को हमने ऐसे कैसे रखा, M naught square C four, ठीक है। और ये दोनों टर्म हमने कैंसिल आउट की, ओके। तो नेक्स्ट टर्म में हम क्या करेंगे, इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, वन माइनस कोस फाई हो जाएगा, ठीक है। और जो न्यू माइनस न्यू बार को में न्यू और न्यू बार का से डिवाइड करेंगे हम, ठीक है। बस लास्ट अंत है जो हमारा आने वाला है Compton shift, तो हम नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं, ओके बाय, कल करते हैं।